Hello everyone, welcome to my channel. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारे पास पुरानी जर्सी है जो कि बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो इसका हम कुछ बनाने वाले हैं, तो उसके लिए आप लोग हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस जर्सी को उल्टा कर लेते हैं और उल्टा करने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमारा पीछे वाला पार्ट है तो उसकी कटिंग करेंगे। पूरे पीछे वाले पल्ले को निकाल लेते हैं। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है और फोल्ड भी कर लिया है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, अंगूठे वाले मोजे बनाएंगे। तो इसको किस तरह से बनाते हैं, तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको सीधा करेंगे और यहाँ पर पहले पैर की लंबाई नापेंगे। तो पैर की लंबाई हमारी यहाँ पर आ रही है 9 इंच, क्योंकि थोड़े से हम बड़े ही बनाएंगे। और यहाँ से चौड़ाई नाप लेते हैं। तो चौड़ाई भी हम यहाँ पर थोड़ी ढीली ही रखेंगे। तो चौड़ाई हमारी 8 इंच है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 9 इंच पर निशान लगा देंगे। 1 इंच का हमें मार्जिन लेना है और लंबाई हमारी 9 इंच है तो 10 इंच पर निशान लगा देंगे और यहाँ से कटिंग करेंगे। फिर हम यहाँ पर चौड़ाई की तरफ से इसको फोल्ड करेंगे और दूसरे पार्ट को भी हम फोल्ड करके इस तरह से रखेंगे। और रखने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, 5 इंच पर निशान लगा देंगे। इस साइड में भी हमें 5 इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर आधा इंच पर निशान लगाएंगे और इसी निशान से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर दोनों में सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमारी ओपन साइड है तो वहाँ पर फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमें चाक की तरह सिलाई लगानी है। जिस तरह से हम चाक को फोल्ड करके सिलाई लगाते हैं तो उसी तरीके से हमें सिलाई लगानी है। तो दोनों तरफ से हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इस तरह से बराबर करके कट लगा देंगे और कट और जो हमारी सिलाई है इसको बराबर रखेंगे और यहाँ पर अंगूठे का निशान लगाएंगे और यहाँ पर 4 उंगली का निशान लगा देंगे। इसी तरीके से मैंने दूसरे मोजे को भी तैयार किया है और इसमें मैंने अंगूठे और 4 उंगली का निशान लगा दिया है। ध्यान रखना है कि जो हमारे अंगूठे हैं वो आमने सामने आने चाहिए। तो अब हम यहाँ पर एक मोजे में इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर सफाई के साथ कटिंग करेंगे। तो हमने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और आधा इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगाएंगे। नीचे से हमें हल्की सी गुलाई देकर सिलाई लगानी है और यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो हमारा एक मोजा बनकर तैयार हो गया है और इसी तरीके से मैंने दूसरे मोजे को भी बनाया है। अब हम यहाँ पर इसको अच्छे से सीधा करेंगे।
तो हमारे दोनों मोजे बनकर तैयार हो गए हैं, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और इसी तरीके से मैंने ये दूसरे मोजे बनाए हैं एक ही जर्सी में से। तो इसको मैंने बिना इंची टेप से बनाया है, तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। तो अब हम यहाँ पर मोजे को पहन लेते हैं, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमारे मोजे बिल्कुल फिट हुए हैं। तो इसी तरीके से आप भी घर पर ही पुरानी जर्सी से इस तरह के मोजे बना सकती हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.